Hello everyone, welcome to Royal Institute of Competition. तो जैसा आप देख रहे हैं, आज के दिन केमिस्ट्री का भी एग्जाम हुआ है सीबीएसई का। जो बच्चे एग्जाम देकर अभी आए हैं उनसे आपको रूबरू कराते हैं और बताते हैं कि एग्जाम कैसा गया, कैसा लेवल था क्वेश्चन का, कैसे उन्होंने तैयारी की और वो कैसे आने वाले स्टूडेंट्स को गाइड करेंगे अपने जूनियर्स को कि कैसे तैयारी करनी चाहिए। तो आपका नाम?
मेरा नाम जयेश कुमार दुबे।
जयेश कुमार
यश व्यास।
जीनल माधवानी।
जी। तो कैसा गया एग्जाम बताइए।
बहुत अच्छा गया, पेपर वाज क्वाइट ईजी। मतलब all the questions were related to related to P Y Qs. मतलब अगर नॉर्मल एनसीईआरटी बेस भी आप पढ़ के जा रहे हो ना, तो आपका पेपर में नाइन्टी परसेंट प्लस पक्के हैं।
ओके, तो मतलब लेवल कैसा था एग्जाम का, लाइक टफ, मॉडरेट, कैसा?
Easy to moderate, not very tough.
Easy, easy to moderate. आपके हिसाब से?
वैसे ही था।
मतलब easy to moderate आपके हिसाब से?
Easy to mod easy to mod
अगर पढ़ के आए हों तो ऐसे लगेगा,
अच्छा, मतलब पढ़ के आए हो तो इजी लगेगा। अच्छा,
मॉडरेट लगेगा।
like वो एक वो रहता है ना कि बोर्ड्स बोर्ड्स का प्रेशर रहता है, इतना कोई वो नहीं था।
राइट राइट।
हाँ,
ठीक है, हाँ अच्छा
अच्छा, ऐसा नहीं था, मतलब सिंपल।
हाँ, पहले था, पहले जरूर था कि ऐसा क्या होगा क्या होगा,
बिल्कुल।
ओके,
मतलब ट्वेल्थ क्लास में एक बार आने के बाद बोर्ड्स का प्रेशर बन जाता है ना,
देखा नहीं हुआ।
बोर्ड्स का प्रेशर बन जाता है बिल्कुल।
हाँ, कि बोर्ड्स का एग्जाम ऐसे आने वाला है, ऐसा आने वाला है, ऐसा कुछ नहीं था। आप नॉर्मल एग्जाम नॉर्मल एग्जाम में अच्छा स्कोर कर रहे हो, प्री बोर्ड्स अच्छे से दिया आपने, तो बोर्ड में आप अच्छा स्कोर करने वाले हो।
हम्म हम्म ओके, तो ये जो जूनियर स्टूडेंट है इनके, जो ट्वेल्थ में आएंगे और एग्जाम देंगे, ये बात समझ के रखना भी, पूरे सेशन पढ़ाई करिए, प्री बोर्ड्स दीजिए, जिस तरह से आप ज़्यादा स्ट्रेस मत लीजिए, बस ओवरऑल मतलब ये भी ज़्यादा स्ट्रेस ना लो, सिंपल वे में पढ़ाई करते रहो, अब सब बढ़िया होने जा रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म
तो अब
बस पूरे साल पढ़ना है, एंड टाइम पे कोई नहीं करने वाला।
हाँ
केमिस्ट्री फिजिक्स ये तो नहीं होती है बिल्कुल भी।
हम्म हम्म मतलब पूरे सेशन पढ़ाई करनी है, ऐसा नहीं है कि वो लास्ट वो एक वीक पढ़ लो, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला।
हाँ
इसके बाद कौन सा एग्जाम आपका?
फिजिक्स।
फिजिक्स
नहीं,
फिजिक्स। कैसी तैयारी है?
चल रही है अभी, मतलब पेपर्स तो अच्छे जाते हैं, मार्क्स नहीं आते हैं।
चल रही है अभी? अच्छा, ऐसा मतलब पेपर अच्छे जा रहे हैं, मार्क्स नहीं आते। मुझे लगता है पेपर अच्छे जाएं तो मार्क्स भी अच्छे आने चाहिए।
एंड फिजिक्स का पेपर तो ऐसा होता है, सीबीएसई की हिस्ट्री में हर साल टफ आता है पेपर। आप कितना भी कितना भी अच्छा से पढ़ के जाओ, सीबीएसई का पेपर टफ आने वाला है।
हम्म भाई ये बात तो माननी पड़ेगी, जो सीबीएसई में फिजिक्स का लेवल आता है, अगर उन थ्योरेटिकल क्वेश्चन को फोर ऑप्शंस में कन्वर्ट कर दिया जाए तो कई बार वो JEEEMAINS को भी टक्कर देते हैं।
बिल्कुल।
और ये बात मैं इसलिए जानता हूँ कि I am a physics teacher, तो इसलिए मैं बच्चों से फिजिक्स के बारे में ज़्यादा बात कर रहा हूँ। तो अब ये बताइए कि भाई जो आपके जूनियर्स देख रहे हैं उनको आप ये क्या गाइड करना चाहेंगे, लाइक हमेशा स्टडी या को करिकुलर एक्टिविटी भी चलेगी, स्पोर्ट्स भी होना चाहिए, इनको सबको मैनेज कैसे किया जाए कि भाई कोई भी है बहुत ज़्यादा कुछ भी कहते हैं ना कि स्ट्रेस में ना आए, हर चीज़ को कैसे मैनेज करना चाहिए?
अकॉर्डिंग टू मी पूरे साल ऐसा नहीं है कि इलेवन ट्वेल्थ में आने आने के बाद सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई चलती है।
हम्म
मेरे हिसाब से कि आप अगर पूरे सेशन पढ़ाई कर रहे हो, if you are attending your regular classes, giving each and every test, पढ़ाई ट्वेंटी फोर आवर्स में से चौबीसों घंटे पढ़ाई नहीं करनी पड़ती है, और आप चौबीसों घंटे पढ़ भी नहीं सकते हो।
हम्म राइट, बिल्कुल बिल्कुल।
आप आप अपना एक रूटीन बनाओ कि आपको आ, अपनी कोचिंग कब है, स्कूल वगैरह कब है, आपको सेल्फ स्टडी कब करनी है, एंड अपने आप वीकेंड्स पे, मतलब ऐसा रोज़ भी नहीं है कि को करिकुलर एक्टिविटीज़ का फिफ्टी परसेंट पोर्शन आप टाइम निकाल रहे हो, मतलब पूरा टाइम उस पर नहीं देना है, लेकिन टाइम दे सकते हो।
हम्म हम्म राइट राइट। मतलब टाइम मैनेजमेंट करके दिया जाए, थोड़ा स्पोर्ट्स को भी, थोड़ा को करिकुलर एक्टिविटी, आपकी स्टडी है, सबको मैनेज किया जाए आपके हिसाब से।
हाँ, टाइम मैनेजमेंट करके।
यही सब uh, मतलब लाइक मैं खुद एक नेशनल जूडो प्लेयर हूँ और
Oh, that's that's very great to know. ठीक है, स्पोर्ट्समैन का हम बहुत सम्मान करते हैं, क्लैप फॉर हर, बिल्कुल जी।
thank you. तो वही मैनेज करना, लाइक मतलब सबने घर पे बोला था कि नहीं अब साइंस ले लिए तो छोड़ो, बट वो होता है ना कुछ अलग पैशन भी होता है, उसको भी फॉलो करना है, तो वही तो उसको मैनेज वैनेज करके आज आ गया।
हम्म राइट, बहुत बहुत बढ़िया। I am sure आपके पापा को बहुत गर्व है आपके ऊपर, ठीक है। और ये देखिए, हमेशा हम खुद इस चीज़ को कहते हैं कि all work no play makes Jack a dull boy. तो बेसिकली ये बात है कि अगर आप हमेशा सिर्फ पढ़ाकू बने रहेंगे, आपने ज़िंदगी में सिर्फ किताबें किताबें पढ़ी हैं, तो देखिए सिर्फ वही ज्ञान सब कुछ नहीं होता। खैर अब मैं आगे बात करता हूँ, तो स्टूडेंट्स अब आगे कौन से एग्जाम, मतलब आफ्टर your twelfth अब कौन से कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आ रहे हैं?
J
JEE के एग्जाम में JEE दिया है आपने, तो मैथ साइड से आप लोग बेसिकली।
मैंने JEE दिया है। हम्म।
बिल्कुल।
आप
And I am preparing for N D A defence या
N D A, National Defence Academy, girls भी अब नेशनल डिफेंस एकेडमी में आते हैं। पहले वो चीज़ सिर्फ बॉयज़ के लिए थी, लेकिन I think last two years से अब वो गर्ल्स के लिए भी हो गया। तो और एनडीए के अलावा कोई exam like C U E T, NEET, J E E, anyone?
N D A, हाँ वो सी यू ई टी कॉलेजेस से वगैरह के लिए वो तो अब आफ्टर ट्वेल्थ ही है, but first preference
So you are not preparing for like engineering और मेडिकल?
ना, फर्स्ट प्रेफरेंस एनडीए।
N D A.
हाँ।
और आप लोगों के लिए ज्वाइंट एंट्रेंस एग्जाम जो आपका J double E C U E T, चलो बहुत बढ़िया।
J double E C U E T.
तो हमारा इंस्टीट्यूट भी है, ठीक है, जो J E, I am a physics professor there, तो उस इंस्टीट्यूट को भी कंसिडर करेंगे बच्चे, और हम लोग क्रैश कोर्स दे रहे हैं, तो उसमें भी आप लोगों से हम मुलाकात करना चाहेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स।
Sure sir.
तो हम इंप्रेशन दे देते हैं। Thank you very much to all the students.